साथियों, देश में रेल नेटवर्क के आधुनी करण के साथ ही आज देश के उन हिस्सों को रेल्वे से कनेक्ट किया जा रहा हैं जो अभी कनेक्टेड नहीं थे आज पहले से कहीं जादा तेज़ी के साथ पुराने रेल रूट का चावडी करण और बिजली करण किया जा रहा है रेल ट्रेक को जादा स्पीड के लिए सक्षम बनाया जा रहा है यही कारण है कि आज देश में सेमी हाइश्पीड ट्रेन चलाना संबव हो रहा है और हम हाइश्पीड ट्रेक और टेकनलोजी के तरफ तेजी से आगे बढ़ रहे हैं इस काम के लिए बजेट को कई गुणा बढ़ाया गया है यही नहीं रेलवे एन्वार्मेंट फ्रेंडली भी हो यह भी सुनिस्चित किया जा रहा है के बढ़िया रेलवे स्टेशन भारत का पहला ऐसा स्टेशन है जिसको सुरुवाद से ही ग्रीन बिल्डिंग के रूप में सर्टिफिकेशन मिला है भाई और भेनों रेलवे के तेजी से आदुनी करण का एक बड़ा कारण रेलवे मेनुफेक्चरिंग और रेलवे टक्लोलोजी में आत्म निर्भरता पर हमारा बल है हमारा फोकस है बीते सालों में इस दिशा में जो काम हुआ उसका परणाम अब धीरे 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 हमारे सामने दिख रहा है अब सोचिए अगर हम भारत में हाई होर्स पावर के इलेक्रिक लोकोमेटिव नहीं बनाते तो क्या दुनिया की पहली डबल स्ट्रेक लॉंग होल कंटेंडर ट्रेंड क्या भारत चला पाता आज भारत में ही बनी एक से एक आधुरिक ट्रेने भारती रेल का हिस्सा है भाई और भेनों आज जब भारती रेल के ट्रांस्फोर्मेशन की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं तो हाईली स्किल स्पेश्यालिस्ट मेंपावर और प्रोफेशनल्स भी बहुत जरूरी है बडोद्रा में भारत की पहली दिम रेलवे उनिवर्सिटी की स्थापना के पीछे यही मक्सद है रेलवे के लिए इस प्रकार का उच्च संस्थान बनाने वाला भारत दुनिया के गीने चुने देशों में से एक है रेलवे ट्रांस्पोर्ट हो, मल्टी डिसिप्लनेरी रिसर्च हो, ट्रेनिंग हो, हर प्रकार की आदुनिक सुविदाएं हो यह सारी चीजें यहां उपलब्द कराई जा रही है बीस राज्जों के सैंकडो मेगावी युवां भारतिय रेल के वरतमान और भविश को बहतर बनाने के लिए खुद को प्रशिक्षित कर रहे हैं यहां होने वाले इनोवेशन्स और रिसर्च से भारतिय रेल को आदुनिक बनाने में और मदद मिलेगी